आपके समस्त पित्रों का भरपूर आशिरवाद आपके पूरे परिवार को पित्र पक्ष की बहुत बहुत शुपकामनाई एवं बधाईया। पूरे परिवार पर बना रहे। आप सभी सुखी रहें, स्वास्त रहें, व्यास्त रहें और मस्त रहें। निरंतर उन्नति तथा प्रगती को आप प्राप्त करते रहें। के नाम से भी इसे जाना जाता है। इस बार पित्र पक्ष का अरंब 10 सितंबर 2022 शनिवार से हो चुका है। जो कि 25 सितंबर 2022 सर्व पित्र मोक्ष अमावस्या के दिन पित्र पक्ष का समापन हो जाएगा। अगर आपको पित्र पक्ष के दोरान ये संकेत दिखाई दे तो आप समझ लेना कि पित्रों की आपके ऊपर तथा आपके परिवार के ऊपर अदभुत क्रपा होने वाली है। ये संकेत ये बताते हैं कि पित्र आप से प्रसन है तथा आपके जीवन में खुशाली आने वाली है। आपकी उन्नती होने वाली है। आपकी प्रगती होने वाली है। तो ये कुछ संकेत हम आपको बताने जा रहे हैं अगर आपके घर परिवार में कई प्रकार की का सामना आपको करना पड़ रहा है या फिर परिवार के बीच में वैचारिक बदभेद उत्पन्न हो जाते हैं या फिर विवह योग्य वर या कन्या का विवह नहीं हो पाता है अथ्वा आपकी नोकरी में उन्नती नहीं हो पा रही है प्रगती नहीं हो पा रही है आप अपन पन्न होते रेते हैं, तो आप समझ लेना कि आपके घर के ऊपर, आपके परिवार के ऊपर पित्र दोश लगा हुआ है, जब हमारे म्रतक पूरवज, माता पिता या फिर चाचा चाची, ताउ, इत्यादी जो भी हमारे पूरवज या परिजन होते हैं, जिनकी म्रत्यू हो अगर अभी तक किसी कारण से विधि-विधान से संपन नहीं हुआ है, तो उनकी आत्मा भटकती रेती है, उनका मोक्ष नहीं होता है, और उनकी जब आत्मा भटकती है, तो वो परिशान होते हीं, ऐसे में आपके घर परिवार से वो अपेक्शा रखते हैं, कि आप उनके के लिए पिंददान करेंगे पित्रदो शांती करवाएंगे तरपन करेंगे शाद्र करेंगे ऐसी परिश्टिति आपके घर में निर्मित हो जाती है कि आप किसी कार्नवस उनके लिए शाद्र कर्म संपन्न नहीं कर पाते हीं तो आपके घर के ऊपर परिवार के ऊपर पित्रदोष निर्मित हो जाता है और पित्रदोष दीरे धीरे करके जो है महा भयंकर सुरूप को प्राप्त कर लिता है तो अगर आपको इन सब परिष्टितियों का सामना निरंतर करना पड़ रहा है तो आप पित्रदोष की शांती अवश्य कराएं किसी भी तीर्थ स्थल में जाकर के आप पित्रदोष शांती करवा सकते ही जैसे आपके निकट यदि कोई भी तीर्थ स्थल है उज्जेन है या नर्बदाजी का किनारा है या गंगाजी का किनारा है या फिर गयाजी यदि आप जा सकते हैं तो अति उत्तम है या फिर बद्रिनाद धाम में ब्रह्म कपाली यदि आप करना चाहते ही तो वहाँ पर भी आप पित्रों के निमित ब्रह्म कपाली श्राद्ध संपन्न कर सकते हीं लेकिन ध्यान रखे पहले आपको गयाजी में जाकर के श्राद्ध अवश्य करना चाहिए उसके बाद अंतिम जो स्थान होता है पित्र मोक्ष का जो की बद्रिनाद धाम में ब्रह्म कपाली के रूप में संपन्न किया जाता है और वहाँ पर जिनका श्राद्ध या विदि विधान से पिंड़दान किया जाता है उनका मोक्ष अवश्य ही होता है इसमें कोई शंसई नहीं है लेकिन फिर भी अगर आप गयाजी जाकर के शाद्ध करते हैं तो अति उत्तम है गयाजी आप एक बार भी जा सकते हैं दो बार भी जा सकते हैं और कई बार आप गयाजी जाकर के शाद्ध कर सकते हैं लेकिन बद्रिनाद्धाम यदि आपने ब्रह्म कपाली कर दिया है, तो फिर आपको गया जी जाने की अउशक्ता नहीं होती है, और इसी तरह कई लोगों के मन में ये धारना है, कि गया शाद्ध करने के बाद में पित्रों का तो मोक्षो हो गया है, फिर हमको अपने घर में उनके निमित्त कुछ भी करने के अउशक्ता नहीं है, ये बिलकुल गलत धारना है, हम आपको इस्पस्ट कर दें, कि अगर आपने गया शाद्ध कर दिया है, ब्रह्म कपाली भी उनकी कर दी है, तो भी आपको पित्रों के निमित्त तरपन करना चाहिए, पित्रों के निमि में आबाहन करके उनको पुना बुलाना नहीं चाहिए आप उनके निमत तरपन कर सकते हैं और उनके निमत ब्रह्मनों को भोजन भी करवा सकते हैं उनके निमत गोमाता को आप ग्रास खिला सकते हैं कव्वे को रोटी दे सकते हैं आप चीती को आटा खिला सकते हैं और अतिति को भोजन करवा सकते हैं तथा आप कुट्टे को भी ग्रास किला सकते हैं आपके घर पर यदि कोई भी मंगने वाला या फिर जर्वत पुन व्यक्ति आता है तो उसको भी भोजन करवा सकते हैं इसमें कोई दोश्ट नहीं है इसी तरह जो शाद्ध कर्म होता है पित्र कर्म हो है तो पुत्र वधू भी शाद्ध कर सकती है और पुत्र का बेटा भी कर सकता है या कोई भी परिजन उनके निमित शाद्ध कर्म संपन्न कर सकते हैं महिलाएं भी शाद्ध कर सकती है इसमें कोई शंसय नहीं है तथा माता पिता भी अपने पुत्र का शाद्ध कर सकते हैं बह श्राद्ध कर्म में कभी भी उतावलापन नहीं दिखाना चाहिए, श्राद्ध कर्म में क्रोध नहीं करना चाहिए, पूरी श्रद्धा और निष्था से जो कर्म किया जाता है, उसे ही उत्तम श्राद्ध कहा गया है, प्रतीक इंसान चाहता है कि वो जीवन में उड़नती करे और प्रगती करे लेकिन कई प्रकार की बाधाओं का सामना उसको करना पड़ता है तो अगर आपको पित्र पक्ष में सबसे पहला संकेत जो हम आपको बताने जा रहे हैं अचानक आपको धन की प्राक्ती होनी लगे यने आपको किसी से रूपे पैसे लेना है और वो बार-बार मांगने पर भी आपको नहीं दे रहा है और पित्र पक्ष में यदि अचानक वो व्यक्ति आपको उधार दिया हुआ पैसा लोटाने लगे अचानक धन लाब आपको पित्र पक्ष में होने लगे तो ये पित्र क्रपा का ही एक बड़ा संकेत माना जाता है दूसरा संकेत है कोई कार्य आप बहुत दिनों से करने के लिए इच्छूखे लगातार प्रयास कर रहें और वो काम अभी तक संपन नहीं हो पा रहा है लेकिन अचानक पित्र पक्ष में वो कार्य आपका यदि होने लगे तो समझना कि ये पित्र क्रपा का ही एक दुरलप संकेत माना जाएगा इसी तरह यदि आप अपने जीवन में नया घर खरीदने की इच्छा रख रहे हैं या नया वाहन आप खरीदने की इच्छा रख रहे हैं या कोई भी प्रपर्टी खरीदने की आपके मन में बहुत दिनों से इच्छा है लेकिन उस कार्य को आप अंजाम नहीं दे पा रही और अचानक प्रापर्टी खरीदने का कार्य वहन खरीदने का कार्य घर खरीदने का कार्य यदि पित्र पक्ष में संपन्न हो जाता है या पित्र पक्ष में उसकी चर्चा फाइनल हो जाती है तो ये भी एक प्रकार का पित्र क्रपा का ही संकेत आपको मानना चाहिए याने पित्रों के माध्यम से ही वह वस्तु आपको मिलने वाली है यदि आप सपने में अपने पित्रों को जैसे माता पिता को या फिर अन्य जो भी मरतक परीजन है उनको सपने में प्रसन्न वस्था में देखते हैं तो समझना कि पित्रों की अद्बुत क्रपा आपके जीवन पर अब होने वाली है आपके पित्र आपसे प्रसन्न है लेकिन ध्यान रखे कि अगर आपके पूर्वज आपके पितर जो भी मृतक परीजन है वो यदि आपके सपने में आकर के लगातार रोते हैं और दुखी होते हैं तो आप समझना कि आपके पित्र अत्रप्त है और आपसे वो कुछ अपेक्षा रखते हैं इसलिए उनके निमित आपको शाद्ध कर्म करना चाहिए तरपन आदी जो भी विधिविधान आपसे बन सके वो कर्म उनके निमित अवश्य करना चाहिए इसी तरह यदि आप कोई कारी को करने जा रहे हैं और उस कारी में बहुत बाधाई उत्पन हो रही थी लेकिन किसी भी वरिष्ट भुजुर्ग व्यक्ति के सहयोग से वह कार्य संपन हो जाता है या दादा दादी या माता पिता की क्रपा से या उनके सहयोग से यदि वह कार्य संपादित हो जाता है तो आप समझना कि ये भी पित्रों की क्रपा का ही एक संके थे और पित्र आपसे प्रसंद है और आपके कारियों में वह सहयोग प्रदान कर रहे हैं इसी तरह यदि आप कोई भी काम करने की इच्छा कर रहे हैं और अचानक पित्र पक्ष में आपको अपने पुर्वजों का इस्मरन हो जाए पुर्वजों की याद आ जाए या किसी भी मरतक परिजन की याद आ जाए और उस दोरान आपको कोई भी खुशकबरी प्राप्त हो जाए जैसे आपको खुशकबरी मिल जाए कि आपकी पदोन्नती होने वाली है आपको अमुक इस्थान से धनलाब होने वाला है आपके बच्चे या बच्चियों का अमुक इस्थान पर लिष्टा होने वाला है तो आप समझना कि ये पित्रों का ही एक प्रकार से आशिरवाद आपको प्राप्त हो रहा है प्रत्येक इनसान जब रात्री के समय सोता है या दिन में सोता है तो उसको सपने दिखाई देते हैं और सपने में कई बार ऐसा हम देखते हैं कि कोई साप आता है और वो साप हमारी रक्षा करता है तो ये भी समझना कि पित्रों की ही एक प्रकार से क्रपा है क्योंकि जब सपने में साप याने नाग देवता आपकी रक्षा करते ही तो वो पित्र कृपा का ही एक संकेत माना जाएगा अगर आप बहुत ज़दा परेशान है और सपने में कोई बुजुर्ग व्यक्ति आपका हाथ पकड़ करके आपको खीच करके उपर लाने का प्रयास करता है या आपको संत्वना प्रदान करता है तो आप समझना कि ये भी एक प्रकार से पित्र कृपा का ही संकेत है याने आपके पितर आपके पूर्वज आपसे प्रसंद है तथा आपको वो कारिय में सहयोग प्रदान करना चाह रहे हैं पित्र पक्ष में अत्वा अमावस्या तिथी या चतुरदशी तिथी के आसपास आपको कोई भी शुब संकेत या शुब समाचार प्राप्त होता है या फिर अचानक आपको कोई भी लाभ होता है तो आप समझना कि ये भी पित्र क्रपा का ही एक संकेत माना जाएगा यानि पित्र आप से प्रसंद है तथा आपको वह लाभ प्रद इस्थिती निर्मित करवाने जा रहे हैं साथ ही जिस परिवार में बच्चों के माता पिता से बहुत अच्छे संबंद होते हैं मदुर संबंद पिता और पित्र के बीच में यदि होते हैं और उस घर में कभी भी किसी की अकाल म्रत्यू नहीं हुई है करस्मात कोई भी व्यक्ति जो है स्वर्गवासी नहीं हुआ है तो ऐसे घर में भी पित्रों की क्रपाही मानना चाहिए अगर आपके घर में किसी एक व्यक्ति की म्रत्यू हो जाती है और लगातार हम देखते हैं कि कोई ने कोई व्यक्ति जो है स्वर्गवासी होता ही जाता है प्रतियक 6 महा में एक वर्ष में कोई जिए कोई व्यक्ति उस परिवार में जो है म्रत्यू को प्राप्त हो जाता है तो समझना कि उस घर में उस परिवार के ऊपर पित्रदोष लगा हुआ है और उनको अवश्य ही पित्रदोष की सांती करवाना चाहिए अगर पित्र पक्ष में आपकी छत के ऊपर कववा आकर के बेट जाता है और दिरंतर वह काउं काउं की ध्वनी करता है तो समझना कि पित्र आपसे कुछ अपेक्षा कर रहे हैं आपसे कुछ मांग रहे हैं तो आपकी पित्रों के निमित शाद्ध पक्ष में कर्म अवश्य करें। ऐसा ही यदि पित्र पक्ष में प्रति दिन आपके घर के ऊपर कोई भी गोमाता यहने गाय आती है। तो ये तो पित्र कृपा का सबसे बड़ा संकेत माना जाएगा। क्योंकि गोमाता के अंदर समस्त देवी देउताओं का निवास इस्थान माना जाता है। और पित्र पक्ष में यदि गोमाता आपके घर आती है तो निश्चित तोर से आपके ऊपर पित्रों की कृपा अभोने वाली है। अतह गोमाता को आप अच्छा भोजन कराएं, जूटा भोजन बिल्कुल न कराएं। और किसी भी प्राणी को आपको पित्र पक्ष में जूटा भोजन नहीं करवाना चाहिए। उनको शुद्ध और पवित्र भोजन ही आपको करवाना चाहिए। अगर पित्र पक्ष में अचानक किसी बुजुर्ग या वरिष्ट व्यक्ति का आपके घर में आगमन होता है जो कई दिनों से आपके घर नहीं आये हैं लेकिन पित्र पक्ष में अचानक आपके घर में वो आ जाते हैं तो आप समझना कि अब पित्रों की आपके उपर क्रपा होने वाली है और पित्र पक्ष में आपको कुछ विशेश लाब की प्राप्ती होने वाली है अगर कोई बुजुर्ग माता या कोई बुजुर्ग व्यक्ति आपको पित्र पक्ष में बहुत आशिरबात देता है दुआएं देता है कहता है कि बेटा तुम बहुत उन्नती करोगे प्रगती करोगे तो ये भी एक पित्र क्रपा का संकेत आपको मानना चाहिए लेकिन ध्यान रखे पित्रपक्ष के दोरान माता पिता का दिल नहीं दुखाना चाहिए किसी भी बड़े बुजुर्ग का अपमान अत्वा अनादर बिलकुल नहीं करना चाहिए यदि आपके घर पर पित्रपक्ष में कोई अतीथी आता है तो उनका सम्मान करना चाहिए उनका सत्कार करना चाहिए और कोई मांगने वाला जर्वत्मन व्यक्ति यदि पित्रपक्ष में आपके घर में आता है तो उसको दानपुन्य अवश्य करे अपनी शद्धा भक्ती अत्वा हिसियत के अनुसार कुछ निकुछ उसे प्रदान करना चाहिए इसी तरह आपके द्वार पर यदि पित्रपक्ष में कोई भी श्वान याने कुत्ता आता है तो आप उसको भी रोटी अवस्य डाले उसको डंडा मार के भगाना नहीं चाहिए और इसी तरह कोई नाद देवता या सांप आपके घर में पित्रपक्ष में आता है तो उसे मार करके भगाना नहीं चाहिए किसी तरह से उसको बाहर बिदा कर दे लेकिन उसको मारना नहीं चाहिए पित्रपक्ष में किसी भी प्राणी का वद नहीं करना चाहिए यहने उसको मारना नहीं चाहिए उसका बड़ा दोश माना जाता है सांथी पित्र पक्ष में यदि अचानक आपको कोई ऐसा समाचार मिले जिसका आपको बहुत दिनों से इंतजार था बहुत दिनों से उसकी प्रतिक्षा थी तो आप समझ लेना कि अब पित्रों की क्रपा आपके उपर होने वाली है और आपके जो अटके हुए काम है रुके हुए काम है वो आपके होने वाले हैं तो अगर आप पित्रों की क्रपा प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको पित्र पक्ष में प्रत्य एक दिन जलान जली उनको प्रदान करना चाहिए क्योंकि पित्र लोक से इस पित्र पक्ष में सारे जो पित्र होते हैं वो अपने परिजनों के घर के आसपास वायू रूप में भ्रमन करते हैं द्वार पर आ जाते हैं और निरंतर सर्व पित्र मोक्ष अमावस्या तक अपने परिजनों के घर के आसपास ही वो निवास करते ही तथा उनसे अपेक्षा करते ही कि हमारे लिए जलान जली प्रदान करेंगी जलान जली मतलब दो हाथ से जो है अंजली जो प्रदान की जाती है उसे जलान जली कहा जाता है हाथ में कुशा और जव तिल रख करके जल की अंजली जो प्रदान की जाती है उसे जलान जली कहा जाता है आप अपने पित्रों का नाम और गोत्र लेकर के जलान जली दक्षिन में मूग करके आपको प्रदान करनी चाहिए तथा मध्यान के समय याने दो पहर 10 बज के 45 मिनिट से लेकर के 3 बजे के बीच में अपने पित्रो को आप जलान-जली प्रदान करें और उसके बाद पित्रो के निमित पिंड दान करें अगर आप चावल का पिंड बनाना चाहते हैं तो छावल को पहले पका लिजिएगा और चावल पका करके उसमें दूद दही शहत सकरगी थोड़ा-थोड़ा मिला लीजिएगा थोड़े जव दिल उसमें डाल करके और एक गोला आपको बनाना चाहिए तथा अपने हाथ में पिंड को रख करके अपने जो म्रतक परिजन है या पितर है उनका नाम गोतर यदि आपको याद है तो बहा बोल करके आपको दक्षिन की और मुह करके अंगूठे के माध्यम से खुशा के उपर स्थापित करके हाथ जोड करके अपने पितरों से प्रार्पना करें कि हे पितर देव हम आपके लिए पिंड दान करने जा रहे हैं और दक्षिन दिसा में अपने पूर्वजों का चित्र स्थापित करें उनका पूजन करें उनके उपर माला चड़ाएं तथा प्रत्य एक दिन सुभः और दोपहर तथा शाम के समय दक्षिन दिसा में तिल का तेल का जो दीपक है वह लगाना चाहिए इस पित्रों को परम शांती प्राप्त होती है और इसी तरह जो भोजन आप निर्मान करते ही वह शुद्ध और पवित्र भोजन होना चाहिए उसमें लहसून प्याच का उपयोग बिलकुल न करे शुद्ध गी की पूरी बनाएं और खीर बना करके और पित्रों को भोग लगाएं तथा उनको भोग लगाने के बाद यदि संभव हो तो ब्राम्मन को भोजन करवाएं। यदि ब्राम्मन को भोजन नहीं करवा सकते हैं तो आप उनको आटा, दाल, चावल, सीधा, सामगरी भी प्रदान कर सकते हैं। इसी तरह गो माता को शुद्ध और पवित्र भोजन कराएं, गो माता को जूटा भोजन बिल्कुल प्रदान न करें, तथा कुत्ते को रोटी खिलाएं, कव्वे को रोटी खिलाएं और इसी तरह आप चीती को आटा और शकर डालें, तथा मचलियों को भी दाना चुगाना च यह बिल्कुल गलत धरना है पित्र बक्ष में भी आप पूजन अर्चन करें भोग भी लगाएं आरती भी उतारें शंक बजाएं और नियमेत रूप से जो कारी आप करते हैं वो आपको करना चाहिए इस तरह आप पित्रों को प्रसंद करें तथा सर्व पित्रमोक्ष अमाव तो आपको उस तिथी पर ही उनका श्राद करना चाहिए इस बार प्रतिपदा का जो स्राद है वो 10 सितंबर को बताया गया है वहीं पूर्णिमा का जो स्राद है वो भी 10 सितंबर को एबं 11 सितंबर को प्रतिपदायम दूतिया का स्राद भी बताया गया है तथा 12 सितंबर को तरतिया का स्राद्ध बताया गया है 13 सितंबर चतुर्थी का स्राद्ध 14 सितंबर पंचमी का स्राद्ध है 14 सितंबर के बाद जो 15 सितंबर आएगी उस दिन 6 तिति का एवं भरनी का स्राद्ध है 16 सितंबर शुकरवार को सप्तमी का स्राद्ध है 17 सितंबर को स्राद्ध पर्व रहेगा लेकिन कोई तिथी मध्यान व्यापिनी नहीं होने से उस दिन जो है केवल स्राद्ध कर्म संपन्न कर सकते ही उस दिन विश्व कर्मा भगवान का पूजन होगा महालक्ष्मी व्रत भी उस दिन माना जाएगा 18 सितंबर विवार को अश्टमी का स्राद्ध होगा तथा इस दिन जीवित पुत्रिका याने जीवतिया का स्राद्ध और पूजन कर्म संपन्न होगा 19 सितंबर को नवमी का स्राद्ध होगा जिसे मात्र नवमी के नाम से भी जाना जाता है और 20 सितंबर को दश्मी का असराद्द होगा तथा 21 सितंबर को एका डशी का असराद्द होगा इस दिन पित्र एका डशी भी रहेगी लेकिन ध्यान रखे अगर आप एका डशी का असराद्द करते हैं तो आपको उस दिन फलाहारी खीर का निर्मान करना चाहिए और उस दिन ब्राम्वनों को यदि आप भोजन करवाते ही तो फलाहार वाला भोजन ही आपको करवाना चाहिए इस दिन अन्न का उपयोग बिल्कुल नहीं करना चाहिए तथा पित्र एका रशी के दिन चावल की खीर आपको नहीं बढ़ाना इसी तरह बाईस सितंबर को द्वादशी का असराद्ध होगा तेवीस सितंबर को त्रयोदशी का असराद्ध होगा एवं मघा का असराद्ध भी इस दिन संपन्न होगा चोवीस सितंबर को चतुरदशी का असराद्ध होगा वही 25 सितंबर को सर्व पित्र मोक्ष अमावस्या रहेगी सभी ज्यात अज्यात पित्रों का शाद जिनकी तिथी याद है यार याद नहीं भी है उन सभी का शाद आपको सर्व पित्र मोक्ष अमावस्या इने 25 सितंबर के दिन संपन्न करना चाहिए तो अगर आप शाद्ध की विजी अपने अनुसार करना चाहें तो कर सकते हैं लेकिन यदि आप किसी कारण स्राद्ध करने में अश्मर्थ है आपके पास समय नहीं है तो आप हमारे माध्यम से भी अपने पित्रों का स्राद्ध कर्म संपन्न करवा सकते हैं इसे तु अपने पित्रों का नाम तथा गोत्र हमें वाक्सेप के माध्यम से भेज दीजीगा तथा इसे तु नगद राशी हमारे पेटीम के माध्यम से गूगल पे के माध्यम से फोन पे के माध्यम से एकाउन नंबर के माध्यम से या वाक्सेप पैमेंट के मार्द्यम से भेज करके पित्रपक्ष का संपूर्ण पुनिला प्राप्त कर सकते हैं सांत ही आपसे नुरोधे कि हमारे इस ज्ञानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अभश कर लिजे आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी कर्शन, सादर जान्यवात